फ्रेंज आप सभी का वेलकम है मेरी यूटूब चैनल सबके सब पर आज के इस फोटोशॉप के टीटोरियन में हम लोग सीखेंगे कलर इनहांस करने का एक और नया तरिखा इस प्रोसेस को यूज करके आप किसी भी फोटो का लुग अलग तरह से चेंज कर सकते हैं यह देखें before after आपको दिखाता हूँ यह देखें before and after अगर आपको इस तरह का कुछ फोटो मिले तो आप इसका लुग भी ऐसा चेंज कर सकते हैं यह देखें before and after कैसे करेंगे आए समझते हैं सबसे पहले इन तीनों को delete करता हूँ बहुत ही easy है आप सबसे पहले यहां adjustment layer पर आएंगे और यहां आने के बाद exposure पर आएंगे और यहां से exposure बढ़ा देंगे मैं यहां पर exposure 1.5 एड़ करता हूं और उसके बाद यहां बंद कर देते हैं और उसके बाद इस layer के blending mode को change करना है आप यहां normal से change करके use करेंगे soft light अब उसके बाद दोबारा जाना है adjustment adjustment layer पर इस बार आपको यूज करना है color lookup, color lookup पर आने के बाद आप यहां देखेंगे load 3D LUT होगा, आप इस पर click कीजेगा, यहां पर आपको एक option मिलेगा horror blue 3DL, इस पर आप click कीजे, उसके बाद आप इसे बन करके, इसके blending mode को change करके, आप यूज करेंगे soft light या overlay, इन दोनों इसके से एक को आप यूज कर सकते हैं, फिलाल soft light ही यूज करूंगा, अब एक बार फिर से हम लोग चलेंगे adjustment layer पर और इस बार हम लोग color lookup के अंदर यूज करेंगे foggy style, यहां से आप यूज कीजे foggy night, आप इस पर click करेंगे और select कर लेंगे, इसके mode को भी change करके आप यू 50% यूज कर रहा हूँ, और यहां पर जो इसका lookup था, इसको भी कम करेंगे, यहां से कम करके आप देखेंगे, जो आपको सटीक लगे, वहां पर ले जाकर छोड़ देंगे, almost 60%, exposure को थोड़ा कम करना होगा, यह देखे, अब आपका look एक movie poster के जैसा हो गया है, यह देख सकत हैं before and after, before and after, तो friends अगर आप चाहते हैं इसी तरह से photoshop को details में सीखा जाए, तो आप मेरे online premium glass ज़रू जोइन कीजे, अभी lockdown के वज़ा से 50% discount चल रहा है, आप इसे जल्दी call करके join कीजे, contact number और email ID हमने description में दे दिया है, आप जब चाहें call कर सकते हैं, और friends वीडियो दीजे, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो सब्सक्राइब कीजे, वीडियो अच्छे लगते हैं, तो अपने दोस्तों से ज़रूर शेयर कर दिया करें, मिलते हैं नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रया, thank you so much friends.